नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा YouTube channel success with you पर। आज के इस वीडियो में तीन जून का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा current affairs बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा। साथ ही अगर आप इस वीडियो की PDF चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और हमारी ऐप Success with you भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों की जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहले यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज का ये जो हमारा current affairs का सेशन है किस प्रकार से रहने वाला है। तो सबसे पहले आज का जो current affairs है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद दो जून का जो हमने current affairs देखा था उसका एक बार रिवीजन करेंगे और सबसे लास्ट में कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर बताएंगे और एक नया क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी से पूछा जाएगा जिसका जवाब आप सभी को हमें कमेंट करके बताना होगा और जिसका भी सही जवाब आएगा उसके नाम के साथ जो है उसका आंसर उसके नाम के साथ अगले वीडियो में, अगले दिन के वीडियो में हमारा द्वारा यहाँ पर मेंशन किया जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा आज का सेशन रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि एफ I H यानी कि फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी की विश्व रैंकिंग के अनुसार जून 2022 में भारत के पुरुष हॉकी टीम का क्या स्थान रहा है? चार ऑप्शन है, चौथा, पहला, पांचवा या छठवां। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन ए, जो हमारे भारत के पुरुष हॉकी टीम है उसका चौथा स्थान आपका इसमें रहा है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो इकतीस मई 2022 को जारी नवीनतम एफ I H विश्व रैंकिंग में भारत पुरुष हॉकी टीम चौथे स्थान पर खिसक गई है, लेकिन महिला हॉकी टीम ऊपर उठकर छठवें स्थान पर आपकी पहुंच गई है। अगर यहाँ पर हम बात करें कि शीर्ष स्थान पर पुरुषों की बात करें, पुरुषों की जो हॉकी टीम है विभिन्न देशों की है, उनकी यहाँ पर बात करें कि पहला स्थान किसका है तो ऑस्ट्रेलिया की जो पुरुष हॉकी टीम है वह आपके पहले स्थान पर है। और महिलाओं की बात करें कि महिलाओं में दुनिया की नंबर वन, नंबर वन रैंकिंग वाली जो टीम है वह आपकी कौन सी है, कौन सी है तो वह आपकी नीदरलैंड है। तो दोनों में कंफ्यूजन मत होना। अगर भारत के पुरुषों की जो आपकी टीम है उसकी रैंकिंग, रैंकिंग अगर आपसे यहाँ पर पूछी जाए तो वह है आपकी चौथी, पहले स्थान पर कौन सा है, ऑस्ट्रेलिया है। वहीं जो भारत की महिला हॉकी टीम है उसकी अगर रैंकिंग अगर आपसे यहाँ पर पूछी जाए तो वह जो है आपके छठवें स्थान पर है और पहले स्थान पर कौन है तो आपका नीदरलैंड की टीम है। तो यह आपकी रैंकिंग यहाँ पर आपको याद रखनी है। साथ ही बात आई है यहाँ पर एफ I H की, तो इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम देख लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ या एफ I H का जो मुख्यालय है कहाँ पर स्थित है तो लोजेन स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय स्थित है।
अगला क्वेश्चन बनेगा कि वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के सीईओ कौन है? तो थ्री थ्री वेल जो है वर्तमान में इसके सीईओ है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की स्थापना आपकी कब हुई थी, तो 7 जनवरी 1924 को इसकी स्थापना आपकी होती है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में नरेंद्र बत्रा जी जो है इसके अध्यक्ष है। तो यह कुछ बातें इससे जुड़ी हुई यहाँ पर आपको याद रखनी है। जिस प्रकार पूरे विश्व की जो है एक हॉकी संघ, हॉकी महासंघ है जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ, उसी प्रकार से हमारा देश का जो है सबसे बड़ा एक हॉकी इंडिया का जो है संघ है, वह हम जिसको बोलते हैं हॉकी इंडिया। इसकी बात करें कि इसकी स्थापना आपकी कब होती है, तो 20 मई 2009 में इसकी स्थापना आपकी की जाती है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो ज्ञानेंद्र निगोबम वर्तमान में इसके अध्यक्ष है। तो यह कुछ इससे जुड़ी जानकारी यहाँ पर आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल में कौन सा राज्य राष्ट्रीय शिक्षा मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। चार ऑप्शन है आपके सामने, गोवा, उड़ीसा, गुजरात, महाराष्ट्र। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन सी गुजरात जो राज्य है राष्ट्रीय शिक्षा मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। तो ऑप्शन सी गुजरात हमारा यहाँ पर राइट आंसर बन जाता है। बात करें तो गुजरात दो दिवसीय राष्ट्रीय शिक्षा मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। बैठक बैठक में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, साथ ही अन्य केंद्रीय मंत्री और राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के शिक्षा मंत्री भी आपके शामिल होंगे। तो कहाँ पर यह जो है आपके आपका सम्मेलन हो रहा है शिक्षा मंत्रियों का, तो गुजरात में यह जो है आपका हो रहा है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए यहाँ पर बात आई है गुजरात की, तो गुजरात को आप मैप में देख सकते हैं, रेड कलर वाला जो है यह हमारा गुजरात है। बात करें गुजरात की कि इसकी राजधानी क्या है, तो गांधीनगर इसकी राजधानी है। गुजरात के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? आचार्य देवव्रत। यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें तो भूपेंद्र भाई पटेल यहाँ के मुख्यमंत्री, यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। साथ ही भारत में पहली बार पोर्टेबल सौर छत प्रणाली का उद्घाटन गुजरात के गांधीनगर में स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर परिसर में आपका किया गया था। पोर्टेबल सौर छत प्रणाली यहाँ पर क्या होती है कि उसको हम फोल्ड कर सकते हैं, इस प्रकार जो है पोर्टेबल वाली जो है पहली ऐसे ही सौर छत प्रणाली का जो है उद्घाटन आपका कहाँ पर हुआ, तो गुजरात के गांधीनगर का जो स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर परिसर है वहां पर इसका उद्घाटन किया गया। चूंकि यह आपका देश का पहला है और यहाँ पर गुजरात की बात आई है इसलिए इसको यहाँ पर मेंशन कर दिया है कि हो सकता है आने वाले एग्जाम में यहाँ से पूछ लिया जाए। साथ ही अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि भारत में सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य आपका कौन सा है, तो वो आपका गुजरात राज्य है। साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन किस राज्य में होता है, तो वो आपका गुजरात में होता है। साथ ही गुजरात से जुड़ी दो से तीन बातें और आपको यहाँ पर याद रखनी होगी। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का जो चालीसवां विश्व धरोहर स्थल है भारत का चालीसवां विश्व धरोहर स्थल जिसे कि यूनेस्को के यूनेस्को की जो सूची होती है विश्व धरोहर की उसमें शामिल किया गया, तो वह कौन सा है? तो वो आपका धोलावीरा है, धोलावीरा। तो इसको भी जो है आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखना है। चालीसवां विश्व धरोहर हमारे भारत का कौन सा है? धोलावीरा है। और आपका कहाँ पर स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। तो यह भी आपको यहाँ पर याद रखना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि हाल ही में राष्ट्रीय उद्यान क्षेत्र में सामुदायिक वन अधिकारों को मान्यता देने वाला दूसरा राज्य कौन सा बना है? चार ऑप्शन है राजस्थान, हरियाणा, पंजाब या छत्तीसगढ़। तो राइट आंसर आपका बनता है छत्तीसगढ़ जो है आपका सामुदायिक वन अधिकारों को मान्यता देने वाला दूसरा राज्य आपका यहाँ पर बन गया है। तो ऑप्शन डी छत्तीसगढ़ जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए बात आई है यहाँ पर छत्तीसगढ़ की, तो छत्तीसगढ़ को सबसे पहले हम मैप में देख लेते हैं। यह जो है हमारे मध्य प्रदेश के पास यह जो है आप देख सकते हैं, यह जो है आपका छत्तीसगढ़ राज्य है। और बात करें छत्तीसगढ़ राज्य की कि वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल कौन है, तो अनुसुईया उइके जो है यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है, तो भूपेश बघेल जी वर्तमान में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि कौशल्या मातृत्व योजना जो है किस राज्य सरकार की योजना है, तो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार की योजना है। Shri Dhanvantari generic medical store किस राज्य की योजना है, तो यह भी आपके छत्तीसगढ़ राज्य की योजना है। और गुरु घासीदास जो राष्ट्रीय उद्यान है वह कहाँ पर स्थित है, तो वह भी आपका छत्तीसगढ़ में स्थित है। तो ये छत्तीसगढ़ से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण जानकारी याद रखनी है। और अगर आपसे पूछा जाए कि छत्तीसगढ़ का गठन कब होता है, तो एक नवंबर वर्ष 2000 में जो है इसका गठन होता है। और किस राज्य से अलग होकर यह बनता है, तो मध्य प्रदेश राज्य से अलग होकर जो है छत्तीसगढ़ का गठन आपका किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हाल ही में प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को किस वर्ष तक बढ़ा दिया गया है। चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके सामने, वर्ष 2026, वर्ष 2030, वर्ष 2025 या फिर वर्ष 2024। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है वर्ष 2026 तक प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को आपका बढ़ा दिया गया है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को वित्त वर्ष 2026 तक यानी कि पांच वर्ष के लिए आपका इसको बढ़ा दिया गया है। बात करें कि यह जो है कार्यक्रम आपका क्या है, इसके अंतर्गत आपके क्या प्रावधान किए गए हैं, तो भारत सरकार ने ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में सूक्ष्म उद्योग उद्यमों की स्थापना के माध्यम से रोजगार के अवसर प्रदान कर, पैदा करने के लिए योजना वो दो योजनाओं अर्थात प्रधानमंत्री रोजगार योजना और ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम जो कि इकतीस तीन दो हज़ार आठ यानी कि इकतीस मार्च 2008 तक में परिचालन थी, को मिलाकर प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम नामक एक नए क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी कार्यक्रम की शुरुआत को मंजूरी दी थी। तो देखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम क्या है, तो इसके अंतर्गत दो योजनाओं को जो है आपका सम्मिलित किया गया है, उन दोनों को जो है आपका मिलाया गया है और उसके बाद एक नया कार्यक्रम जो है उसका सृजन यहाँ पर किया गया है। कौन सी दो योजनाएं आपके इसके अंतर्गत शामिल है? तो पहली है आपकी यहाँ पर प्रधानमंत्री रोजगार योजना और दूसरी है ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम। तो इन दोनों को जो है आपका सम्मिलित करके एक नया जो है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को यहाँ पर बढ़ावा दिया गया। यह कार्यक्रम आपका स्टार्ट किया गया। इसका सॉरी इसका प्रमुख उद्देश्य जो है आपका यहाँ पर क्या है, तो इसका उद्देश्य ये गया है कि जो स्मॉल इंडस्ट्रीज होगी उनके जो है स्थापना करना और उसके माध्यम से जो है रोजगार उत्पन्न करना इस कार्यक्रम को शुरू करने का आपका प्रमुख उद्देश्य है। तो यह थी आपके इससे जुड़ी जानकारी। साथ ही देखिए यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए कुछ हम बता देते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। तो स्टूडेंट्स, यदि आप जो है मध्य प्रदेश जिला न्यायालय सहायक ग्रेड थ्री की तैयारी या स्टेनो की जो मुख्य परीक्षा है उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए हमारे ऐप पर बहुत ही शानदार डिक्टेशन कोर्स जो है प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें कि आपको सभी स्पीड की डिक्टेशन मिलेगी, मैटर की PDF मिलेगी और वर्ष 2015 और 17 में बोली गई डिक्टेशन की कॉपी भी जो है आपको हमारे ऐप पर मिलेगी। तो अगर आप मध्य प्रदेश जिला न्यायालय सहायक ग्रेड थ्री की तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है अभी हमारा ऐप जो है डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे द्वारा प्रोवाइड कराई जा रही सभी सुविधाओं का जो है आप वहां पर लाभ उठा सकते हैं। साथ ही अगर आप सीपीसीटी की भी यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं तो सीपीसीटी से संबंधित सभी नोट्स जो है हमारे द्वारा यहाँ पर हमारी ऐप पर प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। साथ ही उससे संबंधित जो आपके यहाँ पर टेस्ट पेपर होंगे वह भी हम प्रोवाइड करा रहे हैं। तो अगर इन दोनों में से अगर आप किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा जो ऐप है उसको डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे द्वारा प्रोवाइड करवाए जा रहे विभिन्न सुविधाओं का जो है आप यहाँ पर लाभ उठा सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप और कुछ जानकारी हमसे चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे नंबर भी मिल जाएंगे, तो उस नंबर पर जो है कॉल करके आप हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो यह थी आपके लिए कुछ जानकारी जो कि आपके लिए आपकी आपकी एग्जाम में आपको सफलता दिलाने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। तो अगर आप चाहते हैं तो अभी आप हमारा यहाँ जो ऐप है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि साल 2021-22 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार कौन सा देश बना है। चार ऑप्शन है चीन, अमेरिका, ब्राजील या रूस। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन बी अमेरिका। तो देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो अमेरिका बीते बीते हुए वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बन गया है। इससे दोनों देशों के बीच मजबूत होते आर्थिक रिश्तों का पता चलता है। इस तरह भारत के साथ व्यापार के मामले में अमेरिका ने जो है चीन को यहाँ पर पीछे छोड़ दिया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधा सीधा एग्जाम में जो है यह क्वेश्चन आपका आएगा कि साल 2021-22 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार कौन सा देश रहा है, तो राइट आंसर आपका बनेगा अमेरिका। चलिए अमेरिका की बात आई है तो अमेरिका को सबसे पहले यहाँ पर हम मैप में देख लेते हैं। यह जो येलो कलर वाला आप देख सकते हैं यह जो है आपका अमेरिका का जो है क्षेत्र है और यह जो अलास्का वाला है यह भी अमेरिका के क्षेत्राधिकार में आपका आता है। बात करें अमेरिका की कि अमेरिका की राजधानी क्या है, तो इसकी राजधानी आपकी वाशिंगटन डीसी है। अमेरिका के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है, तो जो बाइडेन जो है वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति है। और अमेरिका में मुद्रा यानी कि करेंसी कौन सी चलती है, तो यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर जो है आपकी यहाँ की करेंसी है, यहाँ पर आपकी मुद्रा चलती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हाल ही में भारतीय महिला निशानेबाज टीम ने I double S F world cup 2022 में कौन सा पदक जीता है। चार ऑप्शन है, स्वर्ण पदक, कांस्य पदक, रजत पदक या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन है इनके द्वारा यहाँ पर स्वर्ण पदक जीता गया है। ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ जानकारी। तो इलावेनिल वलारिवन, श्रेया अग्रवाल, रमिता की तिकड़ी ने I double S F world cup 2022 में कमाल कर दिया है। और क्या कमाल किया है, तो इन तीनों के नेतृत्व में भारतीय महिला शूटिंग टीम ने बाकू में खेले जा रहे टूर्नामेंट में 100 मीटर एयर राइफल इवेंट में स्वर्ण पदक अपने नाम यहाँ पर किया है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि यह जो है आपका वर्ल्ड कप है और इसमें हमारे भारत की जो महिला खिलाड़ी है उनके द्वारा यहाँ पर स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जीता जा रहा है। तो यह अपने आप में और हमारे भारतवासियों के लिए एक गर्व की बात है, एक गौरव की बात है और इसीलिए और इसीलिए जो है हमें यहाँ पर गर्व भी होना चाहिए। साथ ही जो है एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछेगा क्योंकि यहाँ पर गोल्ड मेडल जो है हमारे भारतीय टीम की जो महिला खिलाड़ी है उनके द्वारा जीता जा रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में किसने पर्यावरण संरक्षण के लिए जैव विविधता नीति जारी की है। चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके सामने, एनटीपीसी, बीसीएल, एचपीसीएल या सभी। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है एनटीपीसी के द्वारा पर्यावरण संरक्षण के लिए जैव विविधता नीति जो है आपकी यहाँ पर जारी की गई है। तो देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। भारत के सबसे बड़े एकीकृत ऊर्जा उत्पादक राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एनटीपीसी लिमिटेड ने जैव विविधता के संरक्षण, उद्धार और वृद्धि के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण और मार्गदर्शक सिद्धांत स्थापित करने के लिए नवीनीकृत जैव विविधता नीति 2022 जारी की है। एनटीपीसी 2018 में जैव विविधता नीति जारी करने वाला पहला सार्वजनिक उपक्रम था। उसी वर्ष एनटीपीसी भारत व्यापार और जैव विविधता पहल का सदस्य भी आपका बना था। तो यहाँ पर क्वेश्चन बनेगा कि पर्यावरण संरक्षण के लिए जैव विविधता नीति किसने जारी की है? एनटीपीसी ने जारी की है। एनटीपीसी का फुल फॉर्म बनता है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। तो चलिए एनटीपीसी से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो भारत की सबसे बड़ी विद्युत कंपनी कौन सी है? आपके एनटीपीसी है। स्थापना कब होती है? 1975 में इसकी स्थापना आपके यहाँ पर की जाती है। भारत में विद्युत विकास में तेजी लाने के लिए इसकी स्थापना आपकी की जाती है। बात करें कि इसको महारत्न कंपनी का दर्जा आपका कब दिया, तो वर्ष 2010 में इसको महारत्न कंपनी का दर्जा दिया जाता है। और यह कहां पर स्थित है? तो यह भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्थित है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि 2021-22 में भारत का शीर्ष चीनी उत्पादक कौन सा राज्य रहा है? चार ऑप्शन है, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। देखिए यहाँ पर आंसर में थोड़ी मिस्टेक हो गई है, ऑप्शन बी महाराष्ट्र जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा चीनी प्रोड्यूसर और दूसरा सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। शुगर मार्केटिंग ईयर यानी कि 2021-22 में बाईस में देश में चीनी उत्पादन में जो है 15% जो है आपकी यहाँ पर वृद्धि हुई है। तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा चीनी उत्पादक और दूसरा सबसे बड़ा एक्सपोर्टर यानी कि निर्यातक देश। और जो वित्तीय वर्ष है 2021-22, इसमें हमारे देश में जो चीनी का उत्पादन होता था उसमें 15% की जो है आपकी बढ़ोतरी हुई है। और देश के सबसे चीनी उत्पादक राज्य महाराष्ट्र में चीनी उत्पादन में 13.68 मिलियन तक का उछाल आपका देखा गया है, यानी कि इतनी आपकी यहाँ पर बढ़ोतरी हुई है। तो यह भी इंपॉर्टेंट बनता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि दूसरे नंबर पर कौन सा राज्य आता है, तो दूसरे नंबर पर आपका उत्तर प्रदेश आता है। तो यह भी आपको यहाँ पर याद रखना है। चलिए अब कल का जो हमने Current Affairs देखा था उसका एक बार रिवीजन यहाँ पर कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि मई 2020 में किस दिन को विश्व तंबाकू निषेध दिवस के रूप में आपका मनाया जाता है? तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन डी 31 मई को जो है यह आपका मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन था कि सत्रहवें Mumbai international film festival of India 2022 में doctor V Shantaram life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है संजीत नार्वेकर को इस अवार्ड से जो है आपका सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार है? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है बिहार में जो है सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार आपका पाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे यूनिसेफ द्वारा प्रतिरक्षण चैंपियन पुरस्कार दिया गया। चार ऑप्शन थे आरजे उमर, राजीव रंजन, किशोर वर्मा या दिनेश कुमार खारा। तो ऑप्शन है आरजे उमर, यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन था कि विश्व दुग्ध दिवस आपका प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो यह आपका एक जून को मनाया जाता है। भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति के जनक आपका कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु जल संधि पर भारत और पाकिस्तान की कौन सी द्विपक्षीय बैठक आयोजित की गई? तो राइट आंसर आपका बनता है 118वीं जो है यह आपकी आयोजित हुई है। और कहां पर आयोजित हुई? तो यह हमारे भारत में, और भारत में कहां पर? तो नई दिल्ली में जो है इसका आयोजन आपका किया गया है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। सिंधु जल समझौता आपका कब होता है? 1960 में जो है यह आपका होता है, भारत और पाकिस्तान के बीच में होता है। जो सिंधु नदी के, जो सिंधु नदी का जल है उसको लेकर जो है समझौता होता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बंधन एक्सप्रेस भारत और किस अन्य देश के बीच दोबारा शुरू करने का निर्णय लिया है? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन बी, भारत और बांग्लादेश के बीच दोबारा जो है आपके बंधन एक्सप्रेस शुरू की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन जो कि कल आपसे यहाँ पर पूछा गया था वह था कि हाल ही में किस भारतीय अधिकारी को विश्व व्यापार संगठन समिति के नए अध्यक्ष बनाया गया है? चार ऑप्शन थे अशोक मिश्रा, दिनेश शर्मा, अनवर हुसैन शेख या कुमार विश्वास। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन सी, अनवर हुसैन शेख को भारतीय, यह जो है वह भारतीय अधिकारी है जिन्हें कि विश्व व्यापार संगठन समिति के नए अध्यक्ष आपका बनाया गया है। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। आज का प्रश्न जिसका आंसर आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है कि मई 2020 में किस दिन को विश्व तंबाकू निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है। चार ऑप्शन है 28 मई, 30 मई, 22 मई या फिर 31 मई। तो इसका जो भी राइट आंसर हो, जो भी सही जवाब हो, आप सभी को जो है यहाँ पर हमें कमेंट करके बताना है। तो साथियों यह था हमारे आज के Current Affairs का सेशन। सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके जो ऑल लिखा आता है उसको भी जो है आप प्रेस करिएगा ताकि इस, इस चैनल पर जितने भी वीडियो अपलोड हो उन सभी के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।